भारतीय कुश्ती संघ को एक बड़ा झटका लगा है। UWW यानी कि यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने भारतीय कुश्ती संघ की जो सदस्यता है, जो मान्यता है, वो खत्म कर दी है। अब भारतीय झंडे के नीचे जो खिलाड़ी हैं वो कम से कम किसी भी प्रतियोगिता में भाग नहीं ले पाएंगे। दरअसल यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने 30 मई को WFI को चिट्ठी लिखकर कहा था कि 15 जुलाई तक फेडरेशन के चुनाव कराए जाएं, नहीं तो WFI को सस्पेंड कर दिया जाएगा। लेकिन भारतीय कुश्ती संघ के जो चुनाव हैं वो बार-बार टलते रहे और अब आखिरकार भारतीय कुश्ती संघ की मान्यता जो है उसे खत्म कर दिया गया। अगले महीने होने वाले कुश्ती चैंपियनशिप जो है, World Championship जो है, ऐसे में खिलाड़ियों के लिए एक बड़ा झटका इसे माना जा रहा है। आपको बता दें कि WFI के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह पर यौन उत्पीड़न के आरोप लगे थे। उसके बाद खेल मंत्रालय ने WFI के पदाधिकारियों को सस्पेंड कर दिया था और एक एडहॉक कमेटी का गठन किया था। हमारे वरिष्ठ सहयोगी विमल इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं इस पर ज्यादा जानकारी देने के लिए। विमल, लगातार जो खींचतान भारतीय कुश्ती संघ में दिखाई पड़ रही है उसका नतीजा अब यह है कि ना सिर्फ दुनिया में भारत की जो कुश्ती जो संघ है उसके बारे में आ, कुछ बहुत सारी चीजें कही जा रही हैं, लिखी जा रही हैं, साथ ही साथ अब मान्यता रद्द होने के बाद कैसे फर्क पड़ेगा और क्या-क्या नुकसान हमारे रेसलर्स को झेलना पड़ेगा।
देखिए, सबसे बड़ा तो जो इमीडिएट नुकसान है वो है 16 से 24 तक वर्ल्ड कप है बेलग्रेड में, World Championship है, जहां पे आपके खिलाड़ी इंडियन फ्लैग के नीचे हिस्सा नहीं ले पाएंगे, जो ये अपने आप में बहुत ही शर्मनाक बात है। और चेस World Championship वैसे बाकू में चल रहा है, लेकिन यहाँ जो शतरंज के की जो बिसात बिछती है कुश्ती संघ में लगातार पिछले छः आठ महीने से, वो बहुत शर्मनाक बात है। खिलाड़ी और जितने इस पर एक मनोबल पे भी असर पड़ता है। थोड़े दिन पहले, अब देखिए एक हफ्ता हुआ है, अंडर ट्वेंटी World Championship हुई, वहाँ पहली बार हमने खिताब जीता है, लेकिन आज चर्चा इस पे हो रही है कि कुश्ती संघ को क्यों बाहर कर दिया गया। और ये चर्चा सिर्फ सिर्फ भारत की बात नहीं है, अक्रॉस द वर्ल्ड, क्योंकि UWW के जरिए अक्रॉस द वर्ल्ड ये मैसेज गया है। भारतीय कुश्ती संघ को लेकर जितनी बातें हैं वो दुनिया भर में अब कही जा रही हैं। और ये मसला जो छः आठ महीने पहले शुरू हुआ, जबकि यौन उत्पीड़न के आरोप लगे बृजभूषण शरण सिंह पे, और उसके बाद कई तरह की राजनीति खिलाड़ियों के बीच, अधिकारियों के बीच, और अब UWW ने इसको बहुत ही स्ट्रिक्टली लिया, क्योंकि देखिए अप्रैल के एंड में उन्होंने 45 दिन का वक्त दिया था, मई, जून, जुलाई, अगस्त चार महीने बीत गए, नब्बे दिन बहुत ज़्यादा होते हैं। दो बार कोर्ट के जरिए ये रुक चुका है और आगे पता नहीं सुप्रीम कोर्ट में मसला जाता है, जल्दी चुनाव होते हैं तो एक रास्ता जरूर दिखता है, वरना बहुत ही शर्मनाक बात है। खबर जो गई है पूरी दुनिया में, मैसेज जो गया वो एक अलग बात है। इसके अलावा आप इंडियन फ्लैग के नीचे नहीं खेल पाएंगे, ये बहुत ही शर्मनाक बात है।
एक सवाल मैं ये भी आपसे विमल पूछना चाह रहा था कि क्या अभी स्थिति है भारत के अंदर? बीच में बात थी एक चुनाव होने वाले हैं, उसके बाद कोर्ट का भी इंटरवेंशन हुआ, लगातार इन चुनावों को लेकर भी काफी संदेह जताए जा रहे थे कि बृजभूषण शरण सिंह अपने लोगों को लाके वहां कोशिश कर रहे हैं बैठाने की, तो क्या स्थिति है अभी WFI में चुनावों की?
देखिए, वही दो बार मैंने जैसे बताया कि दो बार कोर्ट के जरिए ये रोका गया। एक बार असम के तरफ से आया था और दूसरा हरियाणा पंजाब हाई कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया उसके जरिए ये रोक दिया गया। लेकिन 27 तारीख को जो है फिर से सुप्रीम कोर्ट में ये लोग जाएंगे और सुप्रीम कोर्ट ने एक बारी जो असम का मसला था उसको हटाकर चुनाव करवाने की बात कही थी, जो मुझे लगता है निजी तौर पे, मतलब कोर्ट के मसले में हम लोग नहीं घुसते हैं, लेकिन ये मुझे लगता है कि अगर ये सॉर्ट आउट हो गया तो 16 से पहले एक सूरत बनती है कि, क्योंकि इलेक्शन जो लास्ट इलेक्शन जो खत्म हुआ वो सिर्फ एक रात पहले वो खत्म हुआ, 6-7 बजे अगले दिन 11 बजे चुनाव होना था और 6-7 बजे शाम को एक दिन पहले खबर आई कि चुनाव नहीं होगा।
जी।
5 बजे हाई कोर्ट के फैसले के जरिए ये सारी बातें आ गई। तो एक एक सूरत बनती है कि फिर से चुनाव हो जाए और चुनाव के जो न्यू बॉडी आती है उसके बाद UWW को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता।
जी।
प्रॉब्लम उनको है कि बहुत ज़्यादा इंटरवेंशन जो है गवर्नमेंट, वो किसी भी तरह का हस्तक्षेप नहीं चाहते हैं।
बिल्कुल।
ये ऑटोनॉमस बॉडी है, ऑटोनॉमस तरीके से काम करे, तो अगर वो रास्ता बनता है तो चुनाव की सूरत बनती है और ऐसे में भारतीय खिलाड़ियों के लिए World Championship में तिरंगे के नीचे खेलने का मौका मिलेगा, इंडियन बॉडी को एक रिकॉग्निशन मिल जाएगा। बाकी जो मसला चल रहा है यौन उत्पीड़न का और वो वो अलग बातें हैं इससे।
जी जी विमल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।